नर्स बनी मौत की सौधागर एक के बाद एक जिंदगी मौत के उसपाथ लोगों के साथ खेला जिंदगी और मौत का खेल स्क्रीन पर दिख रही ये महिला पेशे से तो एक नर्स है लेकिन इसने 19 लोगों की जिन्दगी के साथ ऐसा खेल खेला जिसकी जीत और हार की चाबी इसके हाथ में थी इस नर्स ने हैवानियत की सारी सीमा पार कर दी और मरीजों को दर्द भरी मौद दी जो नर्स लोगों के जिंदगी बचाने के लिए जानी जाती हैं वो यहां लोगों के जिंदगी के साथ ऐसा खौफनाग खेल रही है जिसे ना सूचा जा सकता है और ना ही समझा मामला साथ समंदर पार United States of America का है हाँ उसी अमेरिका का जो इंसानियत की गुहार लगाते फिरता है सवाल ये भी उठता है कि कैसे इस महिला ने पुलिस की नाक के नीचे इतने लोगों के जिंदगी को नर्क बना दिया नर्स का नाम है हीदर प्रिस्डी रिपोर्ट की माने तो अमेरिकी स्टोट पेंसिलवेनिया की नर्स हीदर प्रिस्डी पर पहले ही दो मरीजों की मौत कारूप लगा है और अब उससे आगे की कानूनी कारवाई का सामना करना पड़ रहा है लेकिन इसी जाच के दौरान ऐसा संसनी खेज मामला सामने आया जिसे सुन बहा के पुलिस अभितारी चौक गए नर्स ने इन दो हत्याओं के अलावा 17 और लोगों की हत्या करने की बात कबूली यानि हीदर ने अब तक 19 लोगों को मार डाला है ये महिला नर्स सिर्फ 41 साल के है लेकिन इसने 19 मरीज जिनकी उम्र 43 से 104 साल के बीच है उनकी जिन्दगी को बच से बत्तर कर दिया अब सवान हुटता है कि कैसी ये नर्स इस दर्दनाक वारदात को अंजाम दिया करती थी दरसल साल 2020 के बाद से हीदर ने ये खतरना खेल रचना शुरू किया इसने पहले अपने शिकार चुल लिये थे दरसल ये शुगर के मरीजों को अपना शिकार बनाती जितने भी शुगर के मरीज इसके पास देख़ाल के लिये आते उनको ये भारी मात्रा में इंसुलिन देती इंसुलिन की वज़े से मरीज धीरे-धीरे मौत के करीब चला जाता मामला जब किसी की पकड में नहीं आया तो हीदर ने बेशुगर मरीजों को भी अपना शिकार बनाना शुरू कर लिया लेकिन सब के साथ प्रोसेस सेम था पहले भारी मात्रा में इंसुलिन देना, मरीजों को तरपाना और फिर उन्हें मौत के घाट उतार देना इचौनी जनरल मिशेल हेंडी ने महिला नर्स हीदर प्रिसिडी के खिलाफ नए आरोप दायर किये हैं जिन में दो हत्या के अलावा हत्या के प्रयास के साथ 17 मामले और देखभाल पर निर्भर व्यक्तियों के उपेक्षा के 19 मामले शामिल है ये सब ही उन 19 मरीजों से जुड़े हैं जिन पर महिला नर्स द्वारा दुर व्यभार करने का आरोप है इस मामले में धीरे धीरे और भी खुलासे हो रहे हैं लेकिन अभी तक के सामने नहीं आया कि इस खौकनाक साज़श के पीछे महिला का कौन सा कारण छिपा है हुआ है